नमश्यार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बिदा दें कि आने वाले तीन दिनों का शमय आप शबी के जुनकाल में जो बड़े बदलाव करने वाले हैं दोसों ये कल्यू का शबशे बड़े बदलाव होंगी जियां दोस्व यूख है अगले तीन दिनों के अंदर आप शेबी की जुनकाल में शभशे बड़ा अनर्थ होने वाला है जियां दोस्व जो आपने कभी शवने में भी नहीं सोचा होगा दोस्तों ये शी महत्पुन घटना अब आप शिवी के जिवन काल में होने वाले है जिए दोस्तों अगले तीन दिनों का शिवी में आप शिवी के लिए सब शिवी भागी शाली शमय होगा पर दोस्तों हम आप शिवी को बिता दें कि ये अश्में आपको कुछ महत्पुन बातों का ध्यान रगना बेहती आउश्य होंगे अगर आप इन्हें शिवी बातों को नजर अंदाज करेंगे अगर आप इन्हें नहीं जान पाएंगे तो दोसों आप शिवी को बिदा दें कि आप अपने जुनकाल में खुद को बहुत ज़्यादा कोशने वाले हैं क्यों दोसों बहुती अच्छी उपलब्दी अगले तीन दिनों के शमय में आप शिवी को पराप्त होने वाले हैं जो गरों की जितिय अश्मी बन रही है बेहद ये लाब गारी आप शिवी के लिए है और दोसों यसमी चंद्रमा आप के लिए बहुती भागे शाली इस्तिती में है जेतोसों आप शिवी को विदा दे कि आप के लिए लाब घर में है और जो बड़ी कुशकबरी अगले तीन दिनों में आप शिवी को पराप्त होने वाले हैं दोसों शब लोग कहेंगे ये अनर्थ हो रहा है आप शिवी के जुनकाल में अचाना केशी कुशकबरी केशी आशकता है जेतोसों सब लोग अच्छबिक में पढ़ जाएंगे परन्तों यसमी आपको कुछ बातों का ध्य जो घटना आप अपनी आँखोशी देखेंगे ये देखकर आप शिवी के आँखों में खुशी के आशू निश्चिती आ जाएंगे जिहां दोसों दरशल दोसों हम आप शिवी की जानकारी के लिए बता दें कि अगले 22 घंटों के अंदर आप शिवी के राशी में दोसों आप शिवी का पूरा जिवन बदल जाएगा जिया दोसों आने वाले 72 घंटों के अंदर दोसों आप शिवी के जिवन काल में दोसों आपको बहुती बड़ी बड़ी खुशकबरी मिलेंगी उस चेतर शे जहां पर आपने कभी कलपना भी नहीं की होंगी इसलिए द शेमें भगवान श्र sinnersी विश्णो जी का अश्यरबाद आप शिवी को पराप्त होगा जैन दोसों जिनसे आप शिवी के जुनकाल में आपके बहुत शारी केश्ट बहुत शारी शमेश्याएं भी खतव होंगे जैन दोसों हम आप शिवी को बढ़ा दे कि Богवान शिर'veी वि इस्थति उनके जुनकाल में उत्पन हो ही नहीं शक्ति है, चाहे उनके जुनकाल में कितने भी शत्रू हो, कितने भी द्यत्य दुश्मन हो, अगर इश्वर के शरणों में कोई भी जातक जाता है, इश्वर को परशन करता है, अच्छे कर्म करता है, तो दोस्तों भगवान श श्वर्ग का दरवाजा खोल दिया है दोस्तों आने वाले तीन दिनों का श्मे बहुतर घंटों का श्मे आपके लिए कोई हीरेशे कम नहीं रहने वाले हैं दोस्तों या श्मे आप श्मे को बता दें कि दोस्तों जो भी आपके श्मेश्याएं हैं वे श्मेश्मात हो जाएं बहुत ही ज़्यादा वश्यक है दोस्तों आपने यह बात सुनी होगी कि जहां पर अच्छे लोग होते हैं वहां पर बोरी लोग भी होते हैं ज्यां दोस्तों इसी प्रकार कुछ आप शुभी के जुनकाल में कुछ इसी लोग हैं जो कि दोस्तों आपको हमेशा नुक्सान प बहुत ही उस्तार तरिकेश बताने वाले हैं और कुछ यशे शरल उपाई भी आपको देने वाले हैं जरी में आपको एक पेशा भी नहीं लेगा और दोस्वों आप शिवी का जीवन बिल्कुल ही बदल जाएगा शबी देते दुश्मनों शिमुक्ति आप शिवी को मिल जो हीरेशे किम्ती शमे हैं उनमें दोस्वों आपको हीरेशे भी बड़ी लाब मिलने वाली हैं जिनसे दोस्वों आप शिवी का घर और परिवार बिल्कुल ही खुश्यों में जुमेगा तो दोस्वों वीडियो को अंते तक देखिएगा उश्ये पहले दोस्वों शरपर और दोस्वों भगवान श्रीरी विश्नु जी आपके उपर हमेशा जुनकाल में किरपा बनाये रखे मतल लक्ष्मिक अश्रबाद आप शिवी के घर परिवार पर हमेशा पढ़ते रहे तो दोस्वों इस चैनल को आप शब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा तो ऐब दोस्वों वीडियो को इस शुरुआत करते हैं दोस्वों शब्से पहले आप शिवी को बता दे कि आने वाले 22 घंटों का शमे आपके लिए कोई शाधारन शमे नहीं रहने वाले हैं दोस्वों यश्मी गरहों की शिदिके शाथ साथ इशुवर की भी देवी शक् और आप शिवी को बहुती बड़ी शबलताएं देने वाली है तो दोस्वों यश्मी में आपको कौन-कौन शी शबलता मिलेंगी और कौन-कौन शी बातों का ध्यान रखना होगा दोस्वों शब्शे पहले आप शिवी को बता दे कि इशुवर की देवी शक्तिया आपके शिवी को बताने वाले हैं दोस्वों शब्शे पहले आपको बता दे कि जो भी जात तक इश्राशे के हैं जो पिछले जियुनकाल से बहुत ज्यादा परिशान है जो पिछले जियुनकाल में महनत के उनका फल नहीं मिला है तो दोस्वों हम आप शिवी को बता दे कि अब लिए बिल्कुल ही विपरित होने वाले हैं जहां पर पिछले शिवी में आपको बहुत शारी मेहनत का भी फल नहीं मिल पाया है वहीं दोस्तों यह शिवी में आपके जो भी मेहनत हैं उनके दूगने लाब मिलने वाले हैं इश्वर की देवी शक्ति आपके शाथ है तो दोस आच्छेतर नहीं होगा, जहां पर आप पराजे हो जाएं। बाप शिवी के जिवन से आप विलोप्त हूने वाली है और दोस्तों दशे परीपी पूर आप शिवी का घर और परिवार हो जाएगा दोसवों, आने वाली 72 गंटों का शमय आपके लिए हीरेश कीमतिश जमय है इसलिए दोसवों या शमय इन शमयों को आप बिल्कुल ही जाया मत किजेगा और कुछ बातों को आपको अपने जिवनकाल में ध्यान रखना है जह से कि दोसवों आपको अपने जुनकाल में कुछ बातों कैदर रखना है शबसे पहला बात यहा है कि दोस्वों आने वाली 72 घंटों के शमे में आप अपने शमे को बिल्कुल ही गलत जग़ा पर इन्वेश्ट मत किजेगा जिया दोस्वों जब भी आप काम करने जा रहे हैं तो दोस्वों बिल्कुल ही आप काम पर ही जाएगा इशान नहीं कि काम पर जा रहे हैं और कहीं और चलेगे और दोस्वों वाहाँ पर अपनी शमे को नश्ट कर दिये दोस्वों इस बात को आपको याद रखना है जिया दोस्वों जो भी आप कारी कर रहे हैं जिसे भी छितर में कारी कर रहे हैं तो दोस्वों उन शबी पर आपको कड़ी नजर रखनी होगी जिया दोस्वों अन्यता आपके आँकों के शामने नहीं बलकि दोस्वों आपके पीट पीचे चुक होश रखती है लाने वाली है और दोस्तों उनका फल आप शिवी को मिलने वाले हैं जिसे छेतर में जाने का आपका लक्ष है दोस्तों वह लक्ष आप शिवी को प्राप्त होने वाले हैं जो चीजों की चाह आप रखते हैं दोस्तों वह चाह आप शिवी के पूरी होने वाले हैं श्रमी बह विचार से आपको किशी के शाथ पेश आना है किशी के पड़ती यश्मे दुश भाव आपको नहीं रखना है जो भी आपके पड़ती दुश भाव रख रहे हैं यश्मे इश्वर की देविशक्ति आपके शाथ रहने वाली है भगवान श्रेडी विश्णू जी का नहीं करना है, बांकि शम्य आपके लिए आपकी काबलियत का आपकी योगताओं का तारिफ दिलाने में हमेशा आपकी शाथ रहेंगी, जिया दोसों यशी में आपको बदा दे, कि आप जिस भी कारे में अपना हाथ को डालेंगे, वह कारे अवशी आप शिभी के पक्ष में जिया दोसों, आप शिभी को बदा दे कि शंतान से शंबंदित यशी में आपको जो भी शमश्या है, वह शमश्या दूर हो शकती है, शंतान के और शे आपको यश्मे बड़ी खुशकबरी मिल सकती है, जो लोग पिछले कई शमश्ये शंतान प्राप्ति के बहुत ही चाहा प्राइकरम होने की शंभोना भी बनेगी, या फिर इंकी योजना आप बनाशकते हैं, आने वाले शमश्या में आप शिभी को बता दे कि कहीं पर आप लंबे टूर पर भी जा सकते हैं, जो कि धार में अस्तल हो शकता है, जिया दोस्तों इसको अश्यो बरांत आप शिभी क की प्राप्ति होंगी, हर कारियों में आप अपना एक अलगी वर्चर्श बना कर रखेंगे, आपका श्रमान आदर एक अलगी लेवल पर होगा, आप शिभी को बता दे कि या श्मे आपके जिंदगी का जो भी पिछले श्मे के कारे थे, वह श्मे दोस्तों आपको श्वलत नहीं मिली थी, लेकिन अब श्मे बहुती महत्पून है या श्मे, फिसले श्मे के मेहनत का अफल आप श्वी को मिलने वाली हैं, जिनसे दोस्तों आप श्वी को अपने अंदर आत्म विश्वास का एक अलगी जलग दिखेगी, जिनसे आप खुद पर घर भी मेशूर करें चिनसे आप श्वी को बता दें, कि आने वाली 72 घंटों के अंदर आपको कुछ यसे शूब शंकेत भी मिल सकते हैं, जो कि इश्वर की देवी शक्तियां आप श्वी के शाथ रहने वाली है, इनिके दोरा यह शूब शंकेत आप श्वी को मिलने वाली है, बश आपको इने जर्जेत अंदाज नहीं करना है, दोस्तों आप श्वी को बता दें कि यह शंकेत रहसा हो शकता है, जब भी आप रात को शोने जाते हैं, तो दोस्तों आपके शामने, कोई छिपकली आजाए, जों दोस्तों ध्यान से सुनईगा, अगर दोस्तों आपके घर में, कोई तो इस संकियत को आपको शिमलना है और दोस्नों जब भी ए संकित आपको मिलते हैं तो शुलब उटकर आपको क्या करना है ना धो लेना, और दोस्नों गंगा जल से खुद को शुद्ध कर लेना है और दोसों मातलक्षमी की आरती करनी है मातलकषमी का पूजा पाट करना है और दोसों ध्यान रकिएगा जब भी आप पूजा करते हैं वी भी मातलक्षमी को एक लाल पुष्व अवशी अर्पित किजेगा इनसे दोस्वों आप शिवी के ये जो शंके थे उनका बहुती शुप फल प्राप्त होगा इनसे मातालक्षमी का जो आप आदर करें इनसे उनके मल में आपके अलगी छबी बनेगी और मातालक्षमी आपसे बहुत यह दपश्चिन होगी तो दोस्वों इस उपाय को आपको अपने ध्यान में रखना है इसके उपरांदी दोस्वों आप शिवी को बता दें कि आने वाले बहुतर घंटों का शमी आपके लिए बहुती मैत्पु शमी है येसमे आप शूब को बता दें कि आपके घर परवार में धनलाप की येशी प्राप्ति होगी येसे दोस्तों घर परवार में खुशियों की एक अलगी चबी रहेगी खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा जो लोग नोकरी के तैयारी कर रहे थी येशमे उनके नोकरी के परदी कोई ऐसा सुपसमचार मिलेगा जिनसे घर परवार में खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा विद्यार्थियों के लिए श्रमी बहुत ही मैत्पुन है येशमे गरहों का बहुत ही अच्छा लाव आपशिभी को मिलेगा बस आपको अपने पढ़ाई पर ध्यान देने का उशकता है और जो भी आप अप ध्यान दे रहे हैं येशमे इनका फल आपको स्योगने में मिलने वाले हैं बस दोस्टों आपको क्या करना है कि अपने शमी को बिल degener नहीं करना है पढ़ाई में एक गर्चित होकर अपने पढ़ाई को करना है आने वाले 24 घंटों का समय आपके लिए बहुत ही महत्पुश शमय है यह समय आप कोई नए एश्य कार करेंगे जिनसे आप शिभी का समय आने वाले शमय में सब यह अलग होगा यानि कि दोस्व और शमय होगा कि लोग कहेंगे इनको वर्दान मिल गया है इसवर का वर्दान आपको मिल गया है एश्य समय आप सबी को मिलेगा कि दोस्व आने वाले 22 घंटों के अंदर जो गुरू और जो बोद्धिक इस्तिति होगी आपके लिए बहुती लाबकारी है द जब दोस्तों वहिशी नचत रोड़ हिशे पक्ष में इसी सुभियों का निर्मान हो जाना दोस्तों व्यक्ति को हमेशा धनशे माला माल कर देती है। जब दोस्तों यश्मे गरहों की चाल आप शिवी को बड़ी धनलाप की योग बनाएंगी। इसलिए दोस्तों आप शिवी को बड़ा दें कि जब भी आप कार्य करते हैं उन्हें में जल्दबाजी मत कीजिएगा। योग दोस्तों शमे के शाद आपको हर कारियों में शुपलताओं की प्राप्ति होगी। अगर आप शल्दबाजी में कार्य करेंगे तो दोस्तों कोई मामले आपसे छूट सकते हैं जिनसे आपको मुश्किलें भी मिल सकती हैं इसलिए दोस्तों इस बात का आपको खास ध्यान रखना है इसको परांद आप शिवी को बड़ा दें कि खुशकबरियों का आपके लि में कोई मामला आपका था और दोस्तों वह व्यक्ति आपको खुशकबरी शुनाएगा और दोस्तों वह खुशकबरी आपके ही पक्ष में होगा जिया दोस्तों इसको प्रांद आप शिवी को बड़ा दें कि यश में आपको बश किशी बेंजान व्यक्ति के उपर आँख म करना है जी अशनों अनुल कहती है लेकिन दोस्तों बहुत बिखे और है आँ कीडसें। चक्ते हैं जिया दोस्तों इसलिए खुद पर आपको विश्वाज करना है और खुद के क्रोध पर आपको थोड़ा शाइख कंट्रूल कर रखना है खुद के बातों पर आपको थोड़ा शाइध्यान देना है अपने लहजे को स्वाव कर बोला है नम्र वहवार और दयालू शवभाव की आपको अपने चदरी को यश्मे रखना है दोस्तों आखिर आप शिभी को बता दें कि आपका जो वैवार है हमेशा ही नमर और दयालू प्रविरत्ति के ही है लेकिन दोस्तों कई बारे शाह होता है कि बहुत शारे तनाव की कारण व्यक्ति बहुत ज़्यादा गलत हो जाते हैं यानि दोस्तों कहने का दात पर यह है कि तनाव में होने की कारण व्यक्ति के मुश्य कुछ अब सब्दा आ जाते हैं लेकिन दोस्तों इनका दात पर यह नहीं कि आप गलत सवभाव के हैं दोस्तों सवभाव आपका उतनाई निस्चल है लेकिन बश आपक से बहुत ज़रादा धोके मिलते हैं तो दोस् 첫 में आपको अपने लोगों पर तो बिलकुल भी भ्रुशा नहीं करना है या फिर अपने लोगव के शार्ट कोई भी लेंद्धर नहीं करना है जिए दोस्तों आपको इन शबी बातों पर ध्यान देना होगा कि अपने लोगों शियाश में आपको दूरी बना कर रखनी है जिया दोस्तों बहुश में ये कार आपको नुक्षान दिला सकते हैं तो याश में आपको शमल कर रहना होगा जिया दोस्तों इसकी उप्राहती दोस्टों हम आप शिवि को बदा दें कि याश में आप शिवि के शत्रू के कोई गुप शिकरेट आपशबी के शामली आ सकते हें जिन के कारण आपके आँख भी खुलने वाले हैं जे दोस्तों या फिर जो वेक्ति आपको धोका दे रहते मन ही मन एश में आप जान पाएंगे और दोस्तों आपकी आँखें खूल जाएंगे। गुस्त को दोस्तु मियं सकते हैं जोकि आपके लिए बहुत ऐच्छा चीज होगा जें दोस्तों वहाँ अपने जो मनसिक तनाव है उन्षवी आपको मुख्द भी हो पाएंगे इसके उपरांती दोस्तों हम आप शुवी को बिदा दें की जो भी यो आवर्ग है वे अपने काम को लेकर बिल्कुली शक्त हो जाएं शमय आपके लिए बहुत यचा है उन्नती के लिए आपको सोचना है केरियर के लिए आपको अपने शमय को यूज़ करना है जे दोस्तों इशके उपरांती हम आप शुवी को बिदा दें की जिवन साती के शवाव यश्मी बहुत यचा रहेगा उनका शयुग मिलेगा इशके उपरांती दोस्तों आपका घर का भी शवाव बहुत यचा रह लेकर आपको बिल्कुली चिड़ना नहीं है दोस्तों शवी बातों को आपको हल करना है जो लोग प्रेम श्मन्हें पिछले कई से थे उन शवी के लिए बहुत यच्छा है घर का जो बात है दोस्तों आपके पक्ष्में होंगी आफिर कहें तो गरहों के श्याव बहुत ब अपनी बातों को उनके शामने बिल्कुल ही खुलकर रखना है अच्छी तरीके शे आपको अपने बातों को उनके शामने कहना है जिया दोस्तों इसके उपरांती हम आप शिवी को यह बात भी बता दे कि यह श्मी जो भी लोग नोकरी की तैयारी कर रहे थे उनके लिए नोकर करके शाहत साथ इश्कुब्रान दोस्तों हम आप शुवी को बदा दें कि यश्मी आपके लिए एक बड़ी खुशकबरी है अगर आपने किशी को पेशा दिया था वह पेशा आपको वापश मिल सकता है प्रॉप्टी मंदिश्व में आपके लिए अच्छा है दोस्तों जो आपके अफशर आप शुवी के हाथ में आने वाले हैं बस आपको उन पर कारी करना है जो दोस्तों शुवास के लिए समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है सुवास में आपको कोई भी परिशानी नहीं होगा पर आपको बेफुजल के तनाव लेने शे बचना है करना है जो दोस्तों शुवास के लिए बचना है बाहर में भी दोस्तों आप कहीं पर जा रहे हैं कोई एशा लोग आपसे मदद मांगते हैं तो दोस्तों उन लोग की आपको मदद करना है दोस्तों शुवास आपको भूल कर भी नहीं रखना है कि आप किशी का मदद ना करें जिहां दोस्तों इशा भूल कर भी मत किजिएगा कि दोस्तों आपके उपर यश्मी इश्वर की देवी शुक्ति आपके इशात रहने वाली है इसलिए दोस्तों यश्मी आपको इन बा दलाब के रास्ते आप शिवी के लिए खुलेंगे और घर प्रिवार का महल भी अच्छा होगा जो शत्रू आप शिवी को प्रिशान करते हैं उन्षे भी आप शिवी को मुक्ति मिलेंगी तो दोस्वों आपको कौन से उपाई हश्मे करना चाहिए दोस्वों सबसे पहले आपको शपेत कपड़े के जंडे को पीपल के व्रिक्ष पर लगाना चाहिए जो शमे है जो गरों के स्तिती है जो दुन है इनी के नुशार हमें आपको ये उपाई बता रहे हैं जे दोस्वों आप शिवी को शपेत कपड़े के जंडे को पीपल के व्रिक्ष पर लगाना चाहिए यह दोस्तों वैवेशाय में एक आश्मिक दोस्तों वैधान एवंग पतन की शंभवना परबल हो रही है तो यह परियोग आपके लिए बहुत ही लाब दायक है जे दोस्तों आप शिवी को बिता दें कि एक हंडिया में शवाकिलो हरी मुंग की दाल दूशरी शवाक गर का माहौल सांती बना कर रखना है और गर में जो भी धन की शमश्याएं हैं जो धन की आवक रुख गई है वे धन की शमश्याएं भी खत्मोंगी धन की आवक भी बढ़ेंगी और माता लक्षमी का शिरवाद भी आप शिवी को प्राप्त होगा इश्क ब्रादी दोस्तों आप शिवी को एक और महत्पुन भाई कौन स्वी करने चाहिए दोस्तों आप शिवी को बिदा दें कि कभी कबार आप शिवी के पती पत्नी के बीच थोड़ी शी नौक जोंग होते हैं लेकिन दोस्तों एशा नहीं है कि आप लोग बहुत लेकिन दोस्तों अगर आप चोटी चोटी नौक जोंग को भी दूर करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आप शिवी की रिष्टे में कभी भी नौक जोंग आये ही ना गलत मिमियां पैदा ही ना हो तो दोस्तों पत्नी को पीली चुड़ियां पहनी चाहिए जी दोस्तों पर आतले बिएस चाहिए, अब बड़ी को लीज़े के पने चाहिए, अब कर आपको ना चाहिए, और आपको कार्यों में शिफलताओं की प्राप्ति मेंुद्ध चोटे जो गर हों की इस्तिमें, छोटे जोटे एसे व्यूकट परिस्टियां पैदा होती है दोस्तों उन्से मुक्ति मिलेंगी और आपके कारिशिपल होंगे जे दोस्तों और घर्षे भी आप शिवी का नकार्तम उर्जा खत्म होंगी जे दोस्तों और दोस्तों यश्मी आपको एक खास मैतून बाई क्या करना है कि दोस्तों यश्मी इश्मी इश्वर की देविशक्ति आपके शाथ है तो दोस्तों आपको अच्छे कर्म करना है जे दोस्तों अपने मन को अपने शुभाब को हमेशा शकार्तमक रखना है इश्वर के परती आपको सबसे ज़दा प्रेम रखना है शबी लोगों की शायता करना है जो भी लोग आपके अनादर करते हैं दोस्वों उनको आपको सोट नहीं पहुंचाना है दोस्वों बस आपको यह शमजना है कि इश्वर यह आगे हम क्या है जब इश्वर इनको दंड देगा तो यह कहीं का नहीं रहेगा जिया दोस्तों बस आपको अपने कारे को करना है और दोस्तों आप देख पाएंगे कि इश्वर की जो प्रशनता है वे दोस्तों आपसे सबसे ज़दा बढ़ेगी इश्वर आपसे सबसे ज़दा प्रशन होंगे प्पर दोसों यह है कि किशी भी लड़की को किशी भी इस्तरी को या फिर किसी भी नारी को आपको अपशब्द नहीं बोलना है ना यह उनका आप मान करना है दोस्तों प्राजिन काल से ही हिंदु दर्मे यह निर्मान प्रमानित है कि इस्तरियों में देवी मतल लक्ष्मी का वाश है जिए दोस्तों और यश्मी मतल लक्ष्मी आप्ष्मी के जो उनकाल में प्रेशन नहीं और दोस्वों यश्मी उनका शंकेत भी आप शिपी को प्राप्त होंगी तो दोस्वों यश्मी आपको किशी भी इस्तरी को अपमान नहीं करना है ना है उनके इस्तरी आपके मा बहन हो या फिर बेटी हो या फिर आपके इस्तरी काम करने वाली कोई आपके शिनियर या फिर जुनियर दोस्तों किसी के भी शाथ आपको गलत तरिकेश्वे पेश नहीं आना है नहीं आप शब्द भाशाओं का आपको प्रियुक करना है इनशे दोस्तों धन की देवी माता लक्षमी आप शिभी शेच सबसे ज़्यादा प्रिशन होंगी और दोस्तों आपके शुन्काल में जो भी धनस यूड़ी शमस्याए है वे शुचा शमाप्त कर देंगी बस दोस्तों आपको इन बातों का खास तर पर ध्यान रखना है तब दोस्तों आपको अपने युनकाल में हर कारियों में शुभलताओं की पराप्ति होंगी जिया दोस्तों इश्क उप्राण दोस्तों हम आप शिविक को एक महत्वन उपाई बताते ही कि इसमें जो शमय है जो गरहों की इस्तिती है एनिक नुशारी उपाई करना है दोस्तों आपको हर रोज युपाई भूल कर भी नहीं करना है जिया दोस्तों इश्क में आपको शत्रू बहुत यदा परिशान करते है शत्रू आपको हमेशा कारियों में लुक्षान पहुचाना चाहता है या फिर बहुत शार इश्री का रहे हैं जिन में वह आपके पीछे लगे हैं तो दोस्वों यह श्मी आपको बश अपने शत्रू से पीछा चुड़ाने के लिए एक महत्पूर मंत्र का उपाय करना है जी आप शुबी को बता दें कि जो भी आपका मन है जो भी आप चाहतें कि शत्रू के पासाथ हो जाए दोस्वों बश वही होगा बश आप इसे आप ध्यान से दिखिएगा कि आपको एक निम्बू को लेकर उश कर चार टुकड़े कर लें और दोस्वों आप शुबी को बता दें कि चार लोंग भी लें और दोस्वों इन्हें गाड़ दें तो दोस्वों यह श्यमियास में आपको यह उपाय को बिलकुल ही करना है जे दोसों आपको एक निम्बू को लेकर उश पर चार लोंग गार दें तथा इश मंत्र का जाप करें जे दोसों यह मंत्र है ओ श्री हरुमते नमह इश मंत्र का जाप आपको केश बार करना है शाथे इसे ले जाकर आपको अपने काम के जगह पर रख देना है जहां पर आप या जहाँ पर आपको शत्रू परिशान करता है दोस्तों इसे जगहों पर आग देना है और दोस्तों इसे आपके जो भी शत्रू है जो आपको परिशान करना चाहते हैं वे खुद ही परिशान होंगे और आपको परिशान वे कभी नहीं कर पाएंगे हर्मान जी की शक्ति आपशिवी के इस्टात रहेंगी मावली हर्मान जी आपशिवी को रक्षा करेंगी बश आपको इस बात का ध्यान रखना है तो दोस्तों आने वाले तीन दुरों का श्मयाप करिए हीरे चेबी किम्ते शमय है और वाश्य में आपको दिखेंगे भी और उनमें आपको लाब की प्राप्ती भी होंगे जे दोस्तों बच आपको इन बातों के दना रखना है जो हमने आपको बताए हैं तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में दोस्तों आशा करते हैं कि यह वीडियो आप शिवी को बहुत ज़्यादा प्रशन आये हैं दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को शरूर ही सब्सक्राइब केजेगा धन्यवाद आप शिवी का दिन पहुँ,